मैं HANWANT SINGH JAITAWAT, सह आचार्य कृषि अर्थशास्त्र, आज जो विषय मैं ले रहा हूँ यह statistical method BSc AG honours part second. आज का टॉपिक है objectives of statistics and scope of statistics. देखिए, इससे पहले वाली क्लास में मैंने आपको सांख्यिकी की का परिचय दिया था, जिसमें मुख्य रूप से अपन लोगों ने ये जाना था कि ज्ञान की यह शाखा जिसको अपन सांख्यिकी के नाम से जानते हैं, ये वास्तव में अप्लाइड मैथमेटिक्स का हिस्सा है। जब गणित का उपयोग ऑब्जर्वेशनल डाटा जिसको अपन समंक कहते हैं उनके ऊपर उपयोग करते हैं तो एक नया विषय जिसको सांख्यिकी कहते हैं सामने आता है। दूसरे शब्दों में मैं कहूँ कि वास्तविक संसार में संख्याओं के आधार पर कोई भी निष्कर्ष यदि अपने को निकालना है तो हमें सांख्यिकी विषय की मदद लेनी पड़ेगी। चाहे किसी, किसी भी विषय के ज्ञान के किसी भी क्षेत्र में नियम बने हैं, उन नियमों की सत्यता का परीक्षण है करना है तो सांख्यिकी विषय की मदद अपने को लेनी पड़ेगी। आज अपन उससे आगे यह बात करते हैं कि सांख्यिकी के अध्ययन का क्या उद्देश्य हो सकता है। मुख्य रूप से अध्ययन अपन उद्देश्य अपन तीन भागों में बता सकते हैं। पहला, समग्र का अध्ययन करना। सांख्यिकी का उद्देश्य हमेशा समग्र का अध्ययन करना होता है। यहाँ पर अपने लिए, क्योंकि विषय की शुरुआत है, यह जानना बहुत ही आवश्यक है कि समग्र सांख्यिकी में किसको कहा जा सकता है। देखिए, समग्र इंग्लिश में पॉपुलेशन कहते हैं, बोलचाल में पॉपुलेशन का अर्थ और होता है, सांख्यिकी में पॉपुलेशन का अर्थ समग्र से है, जिसका अर्थ है समस्त व्यक्तिगत इकाइयों का समूह। यह समस्त व्यक्तिगत इकाइयों का समूह अपन सजीव से बना सकते हैं, निर्जीव से बना सकते हैं और प्रयोग से भी बना सकते हैं। तो यह जो समग्र बनेगा व्यक्तिगत इकाइयों का समूह, उस समूह का अध्ययन करना उद्देश्य सांख्यिकी का होता है। दूसरा, जो व्यक्तिगत इकाइयों का समूह अपन लेते हैं, उस समूह को किसी किन्हीं गुणों के आधार पर अपन अध्ययन करते हैं और यदि उन गुणों का माप व्यक्तिगत इकाइयों में करते हैं तो एक व्यक्तिगत इकाई से दूसरी व्यक्तिगत इकाइयों में हमेशा अंतर आएगा। सांख्यिकी का उद्देश्य इस अंतर का अध्ययन करना भी है, साथ ही ये अध्ययन, ये अंतर व्यक्तिगत इकाइयों में किन कारणों से हुआ है या किन कारणों से होता है, इसका संख्यात्मक विवेचन हम सांख्यिकी की मदद से करते हैं। तीसरा, संख्याएँ जो अब तथ्य जो अपन संख्याओं के रूप में एकत्रित करते हैं, ये बहुत ही विस्तृत होते हैं, बहुत बिखराव लिए होते हैं। इनसे यदि अपन कोई निष्कर्ष निकालना होता है तो यह संभव नहीं होता है। इसलिए किस किन विधियों से अपन इन संख्यात्मक तथ्यों को छोटा कर सकते हैं, इस बात का अध्ययन भी किया जाता है। तो बहुत सारी पुस्तकों में सांख्यिकी के तीन उद्देश्य जो मैंने आपको बताए हैं, यह बताए हैं। इसके अलावा कुछ किताबों में उद्देश्य इस रूप में भी प्रदर्शित किए गए हैं, जैसे तथ्यों व अंकों से उचित निष्कर्ष निकालना। दूसरा, अज्ञात की खोज करना व समस्याओं पर प्रकाश डालना। तीसरा, नियमों की सत्यता परीक्षण करना। चौथा, भूतकाल व वर्तमान काल में तथ्यों की तुलना करना व यह ज्ञात करना कि जो परिवर्तन हुए हैं वे किन कारणों से हुए हैं व भविष्य में इनका क्या रूप होगा। यह बात मैंने आपको सांख्यिकी के उद्देश्य के बारे में बताई। अब सांख्यिकी के क्षेत्र की बात करते हैं। देखिए, सांख्यिकी के क्षेत्र में मुख्य रूप से तीन बातें डिस्कस की जाती है। ज्ञान की प्रकृति कैसी है, नेचर ऑफ नॉलेज। दूसरी बात, विषय वस्तु, इसमें आप क्या चीज़ पढ़ते हैं। और तीसरा, सीमाएँ, लिमिटेशंस, क्या कमी रह जाती है। देखिए, ज्ञान की सबसे पहला ज्ञान की प्रकृति। ज्ञान की प्रकृति में मुख्य रूप से यह, यह डिस्कशन किया जाता है कि यह ज्ञान किस प्रकार का है, क्या यह विज्ञान है या यह कला है या यह दोनों के गुण रखता है, विज्ञान भी है और कला भी है। इस बात का डिस्कशन नेचर ऑफ नॉलेज में या ज्ञान की प्रकृति में करते हैं। देखिए, बहुत सारे सांख्यिकविदों ने सांख्यिकी को विज्ञान माना है। देखिए, विज्ञान मान, माना, अगर विज्ञान अगर मानते हैं तो विज्ञान हो, ज्ञान के विज्ञान होने के लिए कुछ गुणों का होना आवश्यक है, जिनमें सबसे पहला यह ज्ञान क्रमबद्ध होना चाहिए। जिन लोगों ने विज्ञान माना है उन्होंने ये कहा है कि यह ज्ञान क्रमबद्ध है। इसकी अनेक विधियाँ हैं जिनका ज्ञान के सभी क्षेत्रों में प्रयोग होता है और इसके भी सर्वव्यापी नियम हैं, जैसे प्रायिकता का सिद्धांत, सांख्यिकीय नियमितता का सिद्धांत, महांक जड़ता नियम आदि। तीसरी विशेषता, इसमें कारण व परिणाम के बीच में संबंध का अध्ययन किया जाता है। चौथा, इसके नियमों को की सहायता से भविष्यवाणी संभव है। संख्यात्मक तथ्यों के संकलन द्वारा घटनाओं का वर्णन करना तथा उनमें कारण परिणाम संबंध का विवेचन करना व समुचित निष्कर्ष निकालना सांख्यिकी की मूलभूत क्रियाएँ हैं। भूतकाल व वर्तमान काल के तथ्यों के आधार पर भविष्य की प्रवृत्तियों का अनुमान लगाना भी सांख्यिकी की महत्वपूर्ण रीति है। इन रीतियों में निरंतर शोध व सुधार कार्य होता रहता है। अतः सांख्यिकी को विज्ञान कहना सर्वथा उचित है। जिन लोगों ने, सांख्यिकी विदों ने सांख्यिकी को विज्ञान न मानकर वैज्ञानिक विधि माना है, ऐसा मानने वालों में क्रॉक्सटन व काउडन मुख्य है, जिन्होंने कहा कि सांख्यिकी स्वतंत्र व मूलभूत ज्ञान नहीं है, वरन ज्ञान प्राप्त करने की रीतियों का समूह है। वह स्वयं अपने में लक्ष्य नहीं है, वह एक साधन है। निसंदेह सांख्यिकी के केवल एक विज्ञान नहीं वरन महत्वपूर्ण वैज्ञानिक विधि भी है, जिसका साधन के रूप में सभी विज्ञान प्रयोग करते हैं। टिपेट ने यह कहा कि विज्ञान के रूप में सांख्यिकी रीति सामान्य वैज्ञानिक रीति का ही एक भाग है और समान धारणाओं व प्रक्रियाओं पर आधारित है। वैज्ञानिक विधि में चार चरण होते हैं।
पहला अवलोकन, दूसरा परिकल्पना, तीसरा परीक्षण, चौथा पूर्वानुमान। इन चारों चरणों का सांख्यिकीय विधियों व प्रक्रियाओं में पर्याप्त उपयोग होता है। विज्ञान यदि ज्ञान है तो कला एक क्रिया है। कला के निम्न लक्षण होते हैं। पहला, कला उन क्रियाओं का समूह है जिसके द्वारा किसी समस्या का समाधान किया जाता है। दूसरा, तथ्यों का वर्णन ही नहीं करती बल्कि लक्ष्यों को प्राप्त करने के उपाय भी बताती है। तीसरा, कला की साधना में विशेष चतुराई, अनुभव व आत्मसंयम की आवश्यकता होती है। सांख्यिकी में भी इस बात का अध्ययन किया जाता है कि विभिन्न समस्याओं के समाधान करने में सांख्यिकीय रीतियों व नियमों का प्रयोग कैसे किया जाता है। इन रीतियों व नियमों के प्रयोग में भी विशेष चतुराई, योग्यता व संयम की आवश्यकता होती है, अन्यथा निष्कर्ष गलत व पक्षपातपूर्ण हो सकते हैं। इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि सांख्यिकी विज्ञान और कला दोनों के गुण लिए हुए है। अब अब मैं बात कर रहा हूँ सांख्यिकी की विषय वस्तु के बारे में। विषय वस्तु को तीन भागों में बांट सकते हैं। पहला, सांख्यिकी रीतियाँ या सांख्यिकी सिद्धांत। दूसरा, व्यवहारिक सांख्यिकी। तीसरा तीसरा बात अपन करते हैं। देखिए, मुख्य रूप से दो भाग ही बांटे गए। देखिए, पहला सांख्यिकी रीतियाँ या सांख्यिकी सिद्धांत। सांख्यिकी रीतियाँ या सांख्यिकी सिद्धांत में पहला समंक संकलन, दूसरा वर्गीकरण, तीसरा सारणीयन, चौथा प्रस्तुतिकरण, पांचवा विश्लेषण, छठा निर्वचन और सातवां पूर्वानुमान। ये सांख्यिकीय रीतियाँ कहलाती है। सबसे पहले किसी भी ज्ञान के किसी भी क्षेत्र में जहाँ संख्याओं के द्वारा निष्कर्ष निकालना होगा, सबसे पहला कार्य अपने को संख्याएँ समंक के रूप में एकत्रित करना होगा।
सच्चाई या तथ्यों को समंक के रूप में संकलन करेंगे। मुख्यतया संकलन संख्याओं को संकलन करने की दो विधियाँ हो सकती है। एक, जो रिसर्चर या खोजकर्ता स्वयं संख्यात्मक तथ्य एकत्रित करे, इन आंकड़ों को प्राथमिक आंकड़े या प्राइमरी आंकड़े कहते हैं। वो संख्यात्मक तथ्य जो किसी और रिसर्चर ने इकट्ठे किए हैं लेकिन अब हम उनका उपयोग कर रहे हैं, यह सब आंकड़े सेकेंडरी आंकड़े कहलाते हैं। लेकिन पहली विधि सांख्यिकी की समंकों का संकलन करना है। समंकों का संकलन जो करते हैं वह अव्यवस्थित होता है। अव्यवस्थित आंकड़ों को व्यवस्थित करने की तरफ आगे आगे की विधि जिसको वर्गीकरण करते हैं का उपयोग करते हैं। वर्गीकरण में संख्याओं को समानता व समीपता के आधार पर छोटे-छोटे समूहों में रखते हैं। वर्गीकृत आंकड़ों को तीसरी विधि जिसको सारणीयन कहते हैं, पंक्ति व स्तंभ में व्यवस्थित रूप में रखते हैं। जो आंकड़े आंकड़ों का संकलन अपन करते हैं उनका प्रेजेंटेशन अपन कर सकते हैं, बिंदु पथ बनाकर या रेखा चित्र बनाकर प्रस्तुतिकरण आंकड़ों की कर सकते हैं। पांचवी विधि विश्लेषण की आती है। जिस उद्देश्य के लिए अपन आंकड़े एकत्रित कर रहे हैं और उनसे क्या निष्कर्ष निकालते हैं, निकालना अपन चाहते हैं, उसी प्रकार की सांख्यिकी गणितीय विधि का प्रयोग करना करना पड़ेगा और उस प्रयोग से अपन कुछ निष्कर्ष निकाल सकते हैं। विश्लेषण के बाद में निर्वचन है, जो आपने गणितीय विधियों का प्रयोग करके जो कुछ प्राप्त किया है उसका अर्थ क्या होता है, इसको शब्दों में अभिव्यक्त करते हैं तो यह निर्वचन कहलाता है। सातवां, पूर्वानुमान। अगर कारण और परिणाम के बीच में संख्यात्मक तथ्यों द्वारा संबंध स्थापित करते हैं तो भूतकाल व वर्तमान काल के आधार पर यह निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि भविष्य में अगर यही स्थिति रही तो भविष्य में इसका क्या रूप होगा, यह पूर्वानुमान कहलाता है। और पूर्वानुमान भी सांख्यिकी की महत्वपूर्ण विधियों में से एक है। तो सात स्टेप सांख्यिकी रीतियों की बात की। देखिए, समझने के लिए मान लो आपके महाविद्यालय में 2000 लड़के हैं और हम यह जानना चाहते हैं कि इन लड़कों की औसत ऊंचाई क्या है।
इस जानकारी प्राप्त करने के लिए हमें सबसे पहला स्टेप समंक या तथ्यों का, लड़कों की एक एक व्यक्तिगत इकाई की ऊंचाई का तथ्य इकट्ठा करना पड़ेगा। समंक संकलन की कोई विधि काम में ले सकते हैं, व्यवस्थित होनी चाहिए। सभी 2000 लड़कों की ऊंचाई संख्या के रूप में अपने सामने आ जाएगी। यह अव्यवस्थित रूप है, इसको व्यवस्थित करने के लिए छोटे-छोटे समूहों में विभाजित कर लेंगे तो यह संख्याएँ थोड़ी छोटी हो जाएगी। इन संख्याओं को सारणी में व्यक्त कर देंगे और प्रेजेंटेशन करना चाहे तो कर सकते हैं ग्राफ के द्वारा। इसके बाद में केवल महाविद्यालय के लड़कों की औसत ऊंचाई क्या है, इन संख्याओं से गणितीय विधि अर्थमेटिक मीन के द्वारा या बहुलक के द्वारा या माध्यिका के द्वारा या हार्मोनिक मीन या ज्योमेट्रिक मीन के द्वारा इस समूह की औसत ऊंचाई निकाल सकते हैं। मान लो अर्थमेटिक मीन से अपन ने औसत ऊंचाई निकाली और यह आई पाँच फुट सात इंच। निर्वचन में यह जो गणित ने सूत्र के द्वारा जो संख्या अपने सामने आई है पाँच फुट सात इंच, इसका क्या अर्थ है? यदि हम शब्दों में लिखते हैं तो यह निर्वचन कहलाता है। जैसे महाविद्यालय के लड़कों की औसत ऊंचाई पाँच फुट सात इंच है, यह निर्वचन है। पूर्वानुमान कारण और परिणाम के संबंध के साथ में अपन भविष्यवाणी कर सकते हैं। व्यवहारिक सांख्यिकी, जैसा इसका नाम है, तीन भागों में बांटी गई है। पहला वर्णनात्मक व्यवहारिक सांख्यिकी, दूसरा वैज्ञानिक व्यवहारिक सांख्यिकी, तीसरा व्यावसायिक सांख्यिकी। वर्णनात्मक व्यवहारिक सांख्यिकी में भूतकाल के आंकड़े एकत्रित करते हैं और भूतकाल के और वर्तमान काल के आंकड़ों के द्वारा घटनाओं का वर्णन हम करते हैं। यह वर्णनात्मक व्यवहारिक सांख्यिकी के अंतर्गत आता है। दूसरा, विज्ञान ने किसी भी विषय के संबंधित नियम बनाए हुए हैं, इन नियमों की सत्यता का परिष्करण सांख्यिकी, सांख्यिकीय विधियों के द्वारा करते हैं। यह वैज्ञानिक व्यवहारिक सांख्यिकी है। जब सांख्यिकी का उपयोग व्यवसाय में करते हैं तो यह व्यावसायिक सांख्यिकी कहलाती है। यह बात अपन ने स्कोप की बात की है। आखिरी बात, सीमाएं। कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो सांख्यिकी के अध्ययन में नहीं आती है, यह सीमाओं के रूप में अपन बताते हैं। सांख्यिकी में पहली सीमा यह बता सकते हैं कि सांख्यिकी में गुणात्मक घटनाओं का अध्ययन नहीं किया जाता है। देखिए, किसी भी घटना का विवेचन करने के लिए जो गुण होते हैं, संख्यात्मक हो सकते हैं और गुणात्मक गुणात्मक हो सकते हैं। जिन तथ्यों का संख्यात्मक विवेचन नहीं हो सकता है, उन वो तथ्य सांख्यिकी के अध्ययन के अंदर नहीं आते हैं। एक कमी के रूप में यह बात अपन बता सकते हैं। दूसरा, सांख्यिकी अध्ययन केवल औसत रूप से सत्य होते हैं। जो भी निष्कर्ष अपन सांख्यिकी के आधार पर सांख्यिकी विधियों के आधार पर निकाल रहे हैं, वह औसत रूप से ही सत्य होते हैं। उदाहरण के लिए दो सौ घरों की बस्ती का सर्वे किया कि नहाने के लिए कौन सा साबुन ये उपयोग में लाते हैं। प्रत्येक घर से अब पूछा और निष्कर्ष ये निकाला कि 10 में से 9 लोग लक्स साबुन उपयोग में लाते हैं। इसका मतलब कभी भी यह नहीं होता है कि जो 10 अपन दूसरे सेलेक्ट करेंगे उसमें 10 में से 9 लोग लक्स साबुन यूज करते हुए पाए जाएँगे, क्योंकि सांख्यिकीय नियम या अध्ययन केवल औसत रूप से लागू होते हैं, समग्र व्यक्तिगत इकाइयों पर लागू नहीं होते हैं। तीसरा, व्यक्तिगत इकाइयों का ही अध्ययन, व्यक्ति व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन नहीं करती है। सांख्यिकी एक व्यक्तिगत इकाई का अध्ययन कभी भी नहीं करती है। इसमें व्यक्तिगत इकाइयों का समूह होना आवश्यक है। कोई एक संख्या सांख्यिकी के अध्ययन के अंदर नहीं आती है। अतः सीमा के रूप में यह अपन गिना सकते हैं कि यह केवल व्यक्तिगत इकाइयों का अध्ययन करती है, यह एक व्यक्तिगत इकाई का अध्ययन नहीं करती है। चौथा, सांख्यिकी अध्ययन संपूर्ण जानकारी नहीं देते हैं। इससे संपूर्ण जानकारी, क्योंकि संपूर्ण जानकारी, घटना की संपूर्ण जानकारी प्राप्त करने के लिए उसका संख्यात्मक विवेचन होना आवश्यक है, लेकिन केवल वो तथ्य जिन्हें संख्या संख्या के रूप में व्यक्त कर सकते हैं, केवल वही तथ्य सांख्यिकी के अध्ययन में आएँगे। लेकिन हम जानते हैं कि बहुत सारे तथ्य ऐसे भी होते हैं घटना में जिनको संख्यात्मक रूप से व्यक्त करना संभव नहीं होता है। अतः हम कह सकते हैं कि सांख्यिकी अध्ययन संपूर्ण जानकारी नहीं देते हैं। इसका दुरुपयोग भी किया जा सकता है। देखिए, रिसर्चर अपने उद्देश्य के अनुसार आंकड़ों को, आंकड़ों का रूप में बदलाव कर सकते हैं और उद्देश्य के अनुसार, अपनी चाहत के अनुसार, अपनी इच्छा के अनुसार ही वह निर्णय निकाल सकता है।
यही जैसा कि आप दिन प्रतिदिन के अपने जीवन में अखबारों में देखते होंगे कि जब कुछ राजनीतिक पार्टियाँ पाँच साल तक शासन करती है, वो अपने समय को अपने उद्देश्य से आंकड़ों का मॉडिफिकेशन करके अपने उद्देश्य के अनुसार निष्कर्ष निकाल देती है। ठीक उसी प्रकार से दूसरी पार्टी आती है, वह उन्हीं आंकड़ों को मॉडिफाइड करके अपने अनुसार निष्कर्ष निकाल निकाल देती है। अतः यह कह सकते हैं कि सांख्यिकी का दुरुपयोग भी संभव है। का कहावत भी है कि आंकड़ों के द्वारा बोला गया झूठ सफ़ेद झूठ और जो झूठ अपन कहते हैं संख्याओं के द्वारा बोला गया है, तो यह संभव है कि अपन आंकड़ों को अपने हिसाब से मैनिपुलेशन करके निष्कर्ष निकाल सकते हैं। धन्यवाद।